Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
मैदे से बनी हुई जलेबी तो आपने कई बार खाई होगी, लेकिन आज हम बनाएँगे आटे से जलेबी। ये जलेबी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी लगती, उतनी ही ज़्यादा रसीली और उतनी ही ज़्यादा कुरकुरी लगती है। तो इसे बनाने के लिए हमने ले लिया है चार चम्मच गेहूँ का आटा, दो चम्मच दही डालेंगे और इसमें हम थोड़ा सा फूड कलर डालेंगे एक पिंच के करीब। इसे अच्छे से मिला लें और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे गाढ़ा बैटर तैयार करना है। ये बैटर ना बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए, ना बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए, नहीं तो जलेबी अच्छी नहीं बनेगी। यहाँ पर हमें ध्यान देना है कि इसे अच्छे से फेंटना है। जितने अच्छे से इसको फेंटेंगे उतनी ही अच्छी जलेबी बनेगी। तो इसे अच्छे से फेंट लें, फिर इसे ढक कर रखें दस मिनट के लिए सेट होने दें। तब तक हम चाशनी तैयार कर लेंगे। एक कटोरी चीनी लिया है, इसमें हम डालेंगे आधी कटोरी पानी और इसे हम चाशनी बनने के लिए रख देते हैं। इसमें हम एक पिंच फूड कलर डालेंगे, इससे कलर बहुत अच्छा आता है जलेबी का, तो फूड कलर डालें। अगर आप फूड कलर नहीं डालना चाहते हैं तो सिंपल सी ऐसी चाशनी बना लें। इसमें उबाल आने देंगे और एक हल्की सी चिपचिपी सी चाशनी तैयार करेंगे। इसे बहुत ज़्यादा एक तार या दो तार की चाशनी नहीं बनाना है, बस हल्की सी हाथ में लगाकर देखें और ये चिपचिपी सी हो जाए तब गैस को कर दें बंद। ये चाशनी हमारी तैयार है। अब हम तेल गरम होने को रख देते हैं। जब तक तेल गरम होगा तब तक हम बैटर को तैयार कर लेते हैं। ये बैटर 10 मिनट तक अच्छे से फूल गया है। इसमें हम एक पिंच डालेंगे बेकिंग सोडा और इसे अच्छे से फेंट लेंगे। इसे चम्मच से या हाथ से दो मिनट अच्छे से फेंट लें और जितना अच्छा ये फेंटेंगे हम उतनी अच्छी जलेबी बनेगी। तो हमने इसे अच्छे से फेंट लिया है। अब हम लेंगे कोई पॉलीथीन या कोई प्लास्टिक का डिब्बा, बॉटल ले सकते हैं आप या सूती कपड़ा ले सकते हैं, जिससे भी आपको जलेबी बनाने में आसानी हो वही चीज़ ले लें। बस जलेबी बनने से मतलब है, फिर चाहे उसे आप प्लास्टिक के डिब्बे से बनाएं या प्लास्टिक की पन्नी से या कपड़े से। बैटर को हमने पन्नी में डाल दिया है और नीचे हमने कैंची से काट कर छेद कर लिया है। तो आपको अगर पतली जलेबी बनाना है तो छोटा सा छेद करें और मोटी जलेबी बनाना है तो छेद थोड़ा बड़ा कर लें। तेल मीडियम गर्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म तेल नहीं होना चाहिए। इसमें हम जलेबी को गोल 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 घुमाकर बनाएंगे। तिरछी मिर्ची जैसी भी जलेबी बने, बस जलेबी बनानी है, क्योंकि जलेबी तो तिरछी मिर्ची कैसी भी होती है, बस रसीली होनी चाहिए, फिर जलेबी खाने का तो मज़ा आता ही है। तो इसे हम अलट पलट कर हल्का सा सुनहरा कर लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा सुनहरा ना करें, नहीं तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो जलेबी हमारी हल्की सी सुनहरी हो गई है, ये कुरकुरी हो गई है। इसको हम निकाल कर सीधे चाशनी में डालेंगे, क्योंकि अगर इसे आप निकाल कर बाहर रख देंगे तो ये चाशनी अंदर अच्छे से नहीं सोखेगी। तो जलेबी को तेल से निकाल कर सीधे चाशनी में डालना है और इसे अलट पलट कर थोड़ा सा चाशनी में डुबा देना है ताकि इसमें चाशनी अंदर तक चली जाए। जब तक ये चाशनी सोखेगी तब तक हम और जलेबियाँ बनाकर तैयार कर लेते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से गोल गोल घुमाएंगे और सारी जलेबी हम बनाकर तैयार करेंगे।
जलेबी को पलट दें, जब तक ये पक रही है तब तक हम ये जलेबी को सर्व कर देते हैं, क्योंकि जलेबी गर्मा गर्म खाने में मज़ा आती है। जलेबी में चाशनी अंदर तक बढ़िया से चली गई है और ये एकदम रसीली जलेबी बनकर तैयार है। आटे से बनी ये जलेबी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और बिल्कुल भी नुकसान नहीं करती है, क्योंकि मैदा हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होता है। तो आप इस तरीके से आटे से बनी जलेबी बना सकते हैं और जब मर्जी करे तब बना सकते हैं, हमें मैदे की भी ज़रूरत नहीं। सारी जलेबी को इसी तरीके से हम डीप फ्राई करेंगे और चाशनी में डालेंगे, अलट पलट कर इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो है ना एकदम बढ़िया वाली रेसिपी, आटे से बनी ये जलेबी खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। एक बार बना करके खाइए, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। और कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि आपकी जलेबी कैसी बनी। दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।